दोस्तों, आज के वीडियो में हम उद्धव तुम हो अति बड़ भागी इसके पूरे चैप्टर के व्याख्या कर रहे हैं। उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, अपरस रहत सनेह तगातई नाहिन मन अनुरागी। पुर इन्हीं पात रहत जल भीतर तारस देह न दागी। ज्यों जल माह तेल की गागरी बूंद न ताको लागी। पीतरी नदी में पावन बोरो दृष्टि न रूप परागी। सूरदास अबला हम बौरी गुर चीटी ज्यों पागी। इन पंक्तियों में गोपियां उद्धव से व्यंग्य करती हैं और कहती हैं कि तुम बहुत ही भाग्यशाली हो जो कृष्ण के पास रहकर भी उनके प्रेम और स्नेह से वंचित हो। तुम कमल के उस पत्ते के समान हो जो रहता तो जल में है परंतु जल में डूबने से बचा रहता है। जिस प्रकार तेल की गगरी को जल में भिगोने पर उस पर पानी की एक बूंद भी नहीं ठहर पाती, ठीक उसी प्रकार तुम भी श्री कृष्ण रूपी प्रेम की नदी के साथ रहते हुए भी उसमें स्नान करने की बात तो दूर, तुम पर तो श्री कृष्ण प्रेम की एक छींट भी नहीं पड़ी। तुमने कभी प्रीति रूपी नदी में पैर नहीं डुबाए। तुम बहुत विद्यावान हो इसलिए कृष्ण के प्रेम में नहीं रंगे, परंतु हम भोली भाली गोपिकाएं हैं इसलिए हम उनके प्रति ठीक तरह से आकर्षित हैं, जैसे चींटियां गुड़ के प्रति आकर्षित होती हैं, हम उनके प्रेम में लीन हैं। दूसरा पैराग्राफ है, मन की मन ही माज रही, कही जाए कौन पे उठो नाही परत कही। अवधि असार आस आवन की तन मन विथा सही। अब इन जोग संदेश नि सुन सुन विरहिन विरह दही। चाहते होती गुहार तही तय उर तय धार बही। सूरदास अब धीर धरै क्यों मर जादा न लही। इन पंक्तियों में गोपियां उद्धव से कहते हैं कि उनके मन की बात मन में ही रह गई। वे श्री कृष्ण से बहुत कुछ कहना चाहती थी परंतु अब वे नहीं कह पाएंगी। वे उद्धव को अपना संदेश देने का उचित पात्र नहीं समझती हैं और कहती हैं कि उन्हें बात, उनको जो बातें हैं सिर्फ कृष्ण से ही कहनी है, किसी और को कहकर संदेश नहीं भेज सकती हैं। वे कहती हैं कि इतनी समय से कृष्ण के लौट कर आने की आशा को हम आधार मानकर तन मन हर प्रकार से विरह की व्यथा को सह रही थी, ये सोचकर कि वे आएंगे तो हमारे सारे दुख दूर हो जाएंगे, परंतु श्री कृष्ण ने हमारे लिए ज्ञान योग का संदेश भेजकर हमें और भी दुखी कर दिया है। हम विरह की आग में और भी जलने लगी हैं। ऐसे समय में कोई अपने रक्षक को पुकारता है, परंतु हमारे जो रक्षक हैं वही आज हमारे दुख का कारण है। उद्धव, हम धीरज कैसे धरें, कैसे धरें, जब हमारी आशा का एकमात्र तिनका भी डूब गया। प्रेम की मर्यादा है कि प्रेम के बदले प्रेम ही दिया जाए, पर श्री कृष्ण ने हमारे साथ छल किया है, उन्होंने मर्यादा का उल्लंघन किया है। हमारो हरे हारिल की लकड़ी मन क्रम बचन नंदन नंदन उर यह दृढ़ करी पकड़ी। जागत सोवत स्वप्न दिवस निसि कान कान जकरी। सुनत जोग जागत है ऐसो ज्यों करोई ककरी। सुतो व्याधि हम कौन ले आए देखी सुनी न करी। यह तो सूर ते सौंपो जिनके मन चकरे। इन पंक्तियों में क्या कहती हैं गोपियाँ कि कृष्ण उनके लिए हारिल की लकड़ी हैं। जिस तरह हारिल पक्षी लकड़ी के टुकड़े को अपने जीवन का सहारा मानता है, उसी प्रकार श्री कृष्ण भी गोपियों के जीवन का आधार हैं। उन्होंने मरम, मन, कर्म और वचन से नंद बाबा के पुत्र कृष्ण को अपना माना है। गोपियाँ कहती हैं कि जागते सोते हर समय उन्हें हरी हरी नजर आते हैं और वो हर समय हरि के नाम का पाठ करती रहती हैं और हर समय रोम रोम में कृष्ण उनके बसते रहते हैं। उन्हें उद्धव का संदेश जो है कड़वी ककड़ी के समान लगता है। हमें कृष्ण के प्रेम का रोग लग चुका है। अब हम आपके कहने पर योग का रोग नहीं लगा सकती हैं, क्योंकि हमने तो इसके बारे में ना कभी सुना, ना कभी देखा और ना कभी इसको भोगा ही है। आप जो यह संदेश लाए हैं वह उन्हें जाकर सौंपें जिनका मन चंचल हो, क्योंकि हमारा मन तो पहले ही कहीं और लग चुका है। फोर्थ पैराग्राफ में कहते हैं कि हरि हर राजनीति पढ़े आए, समझ बात कहत मधुकर के समाचार सब पाए। एक अति चतुर होतई पहले ते, अब उर ग्रंथ पढ़ाए, बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी जोग संदेश पठाए। उद्धव भले लोग आगे के परहित डोलत धाये, अब अपने मन फेर पाए चलई जो तई चुराए। ते क्यों अनित कराए आपुंज और अनित छुड़ाए, राजधर्म तो यह सूर जो प्रजा न जाही सताए। गोपियाँ यहाँ पर कह रही हैं कि श्री कृष्ण ने तो राजनीति पढ़ ली है और वो व्यंग्यपूर्वक कहती हैं कि वो पहले से ही चालाक थे, अब तो बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ लिए हैं जिससे उनकी बुद्धि बढ़ गई है, तभी तो हमारे बारे में सब कुछ जानते हुए भी योग का संदेश भेजा है। उद्धव जी का इसमें कोई भी दोष नहीं है, ये भले लोग हैं जो दूसरों के कल्याण करने में आनंद का अनुभव करते हैं। गोपियाँ उद्धव से कहती हैं कि आप जाकर कहिएगा, यहाँ से मथुरा जाते वक्त श्री कृष्ण हमारा मन भी साथ ले गए थे, उसे वे वापस कर दें। वे अत्याचारियों को दंड देने का काम करने मथुरा गए हैं, परंतु वे स्वयं अत्याचार करते हैं। आप उनसे कहिएगा कि एक राजा को हमेशा चाहिए कि वो प्रजा के हित का ख्याल रखे, उन्हें किसी प्रकार का कष्ट नहीं पहुंचने दे, यही राजधर्म है। बच्चों, आपको यह चैप्टर समझ में आ गया होगा, आशा करते हैं। इसी तरह से आप सभी वीडियोस को समझ करके अपने नोट्स बना लेंगे और इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you for watching.